द्यवस्ता विवरन अध्याय 18 लेविय याजकों का बरन सारे लेविय गोतरियों का इस्राइलियों के संग कोई भाग वा अंश नहों। उनका भोजन हव्य और यहवा का दिया हुआ भागों। उनका अपने भायों के बीच कोई भाग नहों। क्योंकि अपने वचन के अनुसार यहोवा उनका निजभाग धारा है और चाहे गाय बैल चाहे भेडबकरी का मेलबली हो उसके करने वाले लोगों की ओर से याजुकों का हक यह हो कि वे उसका कंधा और दोनों गाल और जोज याजक को दे तो उसको अपनी पहली उपज का अन नया दाखमधू और टटका तेल और अकनी भेड़ु का वह उपज देना जो पहली बार कत्रा गया हो क्योंकि तेरे परमिश्वर यहोवा ने तेरे सब गुत्रियों में से उसको चून लिया है कि वह और उसके वंश सदा उसके नाम से सेवा टहर करने को उपस्तित हुआ कर फिर यदि कोई लेविय इसरायरेव की बस्तियों में से किसी से जहां वह परदेशी की नाए रहता हो अपने मन की बड़ी अभिलाशा से उस थान पर जाए जिसे यहोवा चून लेगा तो अपने सब लेविय भाईयों की नाए जो वहां अपने परमिश्वर यहोवा के सामने उपस्तित होगे वह भी उसके नाम से सेवा टहर करें और अपने पुर्वजों के भाग के मोल को छोड़ उसको भूजन का भाग भी उनके समान मिला करें जब तु उस देश में पहुचे जो तेरा परमिश्वर यहोवा तुझे देता है तब वहां की जातियों के अनुसार घिलोना काम करने को न सीखना तुझ में कोई ऐसा न हो जो अपने बेटे वा बेटी को आग में होम करके चाढ़ाने वाला वा भावी कहलाने वाला वा शुभ अशुभ मुर्तों का मानने वाला वा टोना वा तांत्रिक वा बाजिगर वा ओजों से पूचने वाला वा भूत साधने वाला वा भूतों का जगाने वाला हो, क्योंकि जितने ऐसे ऐसे काम करते हैं, वे सब यहवा के सन्मुख ग्रुनित हैं, और इनी ग्रुमित कामों को करने के कारण तेरा यहवा परमेश्वर उनको तेरे सामने से निकालने पर है, तू अपने परमेश्वर यहवा के सन्मुख सिद्ध बना रहे है वे जातिया जिनका अधिकारी तू होने पर है, शुभा शुभ मोहरतों के मानने वालों और भावी कहलाने वालों की जुना करती है, परन्तु तुझको तो तेरे परमिश्वर यहवा ने ऐसा करने नहीं गिया, तेरा परमिश्वर यहवा तेरे मध्वे से, अर्था तेरे भा पहाड के पास सभा के दिन अपने परमिश्वर यहवा से की थी कि तुझे कि मुझे न तो अपने परमिश्वर यहवा का शब्द फिर सुनना और न वह बड़ी आठ फिर देखनी पड़े कही ऐसा ना हो कि मर जाओ तब यहवा ने मुझसे कहा कि वे जो कुछ कहते हैं सो ठीक कहते हैं सो मैं उनके लिए उनके भाईयो के बीच में से तेरे समान एक नभी को उत्पन्न करोगा और अपना वच्चन उसके मुह में डालोगा और जिस जिस पाक कि मैं उसे आगळा दूँगा वही वह उनको कह सुनाएगा और जो मनुष्य मेरे वच्चन को जो वहाँ मेरे नाम से कहेगा क्रहन न करेगा तो मैं उसका हिसाब उससे लूँगा परन्तु जो नभी अभिमान करके मेरे नाम से कोई ऐसा वचन कहे जिसकी आग्या मैंने उसे न दी हो वहाँ पराय देवताओं के नाम से कुछ कहे वहाँ नभी मार डालाजे और यदि तु अपने मन में कहे कि जो वचन यहवा ने नहीं कहा उसको हम किस रीती से पहचाने तो पहचान यह है कि जब कोई नभी यहवा के नाम से कुछ कहे तब यदि वहाँ वचन न घटे और पूरा न हो जाए तो वह वचन यहोवा का कहा हुआ नहीं परन्तु उस नभी ने यह बात अभिमान करके कही है तू उससे भै न खाना